पूज्य महाराज जी, सादर प्रणाम। मेरे प्रश्नों के उत्तर देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हठ योग के विषय में और देवताओं के विषय में जो गहन विश्लेषणात्मक बातें आपने बताई वो अति सुंदर व हृदय को छू देने वाली थी। कुछ फर्दर क्वेश्चंस उससे ही संबंधित हैं, अगर उत्तर देंगे तो अति कृपा होगी।
वो भी गेम खेलना
पहला प्रश्न है कि इतनी गहन बातें, इतनी गूढ़ बातें, इतना नवीन ज्ञान ये शास्त्रों में तो कहीं भी वर्णित नहीं है। तो जो ये डीप इंसाइट्स हैं देवताओं के विषय में, हठ योग के विषय में, योग के विषय में, इसका स्रोत क्या है? क्योंकि जितने भी शास्त्र हैं योग के, उनमें तो ये सब नहीं मेंशन्ड है, उनमें कहीं भी इसका उल्लेख नहीं है। देवताओं के विषय में भी समाज में जो मान्यताएं हैं वो तो काफी भिन्न प्रतीत होती हैं। तो आपके इस ज्ञान का स्रोत क्या है? दूसरा प्रश्न महर्षि पतंजलि के विषय में है। चूंकि योग के ऊपर मेरा अध्ययन रहा है और महर्षि पतंजलि से बहुत ज्यादा लगाव है, तो आपकी पुस्तक देवताओं का इतिहास का मैंने अध्ययन किया, उसमें अनेक ऋषि मुनियों का उल्लेख है, परंतु महर्षि पतंजलि के विषय में वो पुस्तक मौन है। वैसे तो महर्षि पतंजलि के बारे में जितनी भी जानकारी अवेलेबल है वो रहस्यवादी ही है। जैसे महर्षि पतंजलि की माँ का नाम कई लोग गोनिका बताते हैं, और पत अंजलि, अंजलि में पत अर्थात वो गिरे थे, शेषनाग के अवतार हैं, आदि आदि अनेक कथाएं उनके संबंध में हैं। योगेन चित्तस्य पदेन वाचा मलम शरीरस्य च वैद्यकेन आदि आदि श्लोक भी जो राजा भोज के हैं उनके विषय में है, पर हिस्टोरिकली कोई भी वेरीफाइड फैक्ट उनके विषय में नहीं है। तो मेरा आपसे निवेदन है कि महर्षि पतंजलि के बारे में अपने डीप इंसाइट्स, कुछ रहस्य उद्घाटन, उनके जीवन, उनके चरित्र और उनके काल के विषय में कुछ बता पाएं तो अति कृपा होगी। मेरा तीसरा प्रश्न आपसे एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा मिशन के विषय में है। महाराज जी, इस समय विश्व में हिंदुओं की जनसंख्या करीब सेवन बिलियन है। I am sorry, जो टोटल पॉपुलेशन है वर्ल्ड की वो सेवन बिलियन है और हिंदू करीब पंद्रह परसेंट है, लगभग वन पॉइंट वन बिलियन। तो उनमें भी अनेक अनेक संप्रदाय हैं, देवी देवताओं की पूजा है, कुछ लोग निराकार को मानते हैं, कुछ लोग साकार को मानते हैं। और आपके मैंने अनेक वीडियोस देखे तो जितना मुझे समझ में आता है कि आप एक ईश्वर, एक परब्रह्म परमेश्वर की आराधना पर बल देते हैं। So what is your vision? आपका विजन क्या है, आपका उद्देश्य क्या है? क्योंकि मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि ये जो विस्तृत हिंदू समाज है, विशाल हिंदू समाज है, वो जिन विचारधाराओं में बटा हुआ है, क्या उसको यूनाइट करने का आपका उद्देश्य है? और आप उस उद्देश्य में अपने को किस हद तक सफल पाते हैं? एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा का क्या उद्देश्य है? अगर उत्तर देंगे आपकी अति कृपा होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।
एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा। संयम, आपने पूछा है कि जिन बातों को हम कहते हैं वो गूढ़ ज्ञान धर्मशास्त्रों में नहीं मिलता। देखिए, हमारे ऋषियों ने कहा है वेद केवल चार ही नहीं हैं, वेद अनंत हैं। ज्ञान केवल उतना ही नहीं है जितना हमारे धर्मशास्त्रों में लिखा है। ज्ञान अनंत है और उस ज्ञान का स्रोत क्या है? वो पार ब्रह्म परमेश्वर। और एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूं कि मृत्यु के देवता भगवान यम जब से हमें परलोक में ले गए थे, सारे ऋषि मुनियों से हमें मिलवाया, देवताओं से मिलवाया, उसके बाद भी आज तक भी वे देवगण ऋषिगण हमें अपनी ज्ञान सभाओं में बुलाते रहते हैं। वहाँ अनेक बातों पर विचार विमर्श होता रहता है, ईश्वर के विषय में, सृष्टि के विषय में, मनुष्यों का इस समय कैसा चिंतन चल रहा है, उनमें कितना लोभ लालच बढ़ गया है, क्रोध बढ़ गया है, स्वार्थ बढ़ गया है, इसको कैसे कम किया जाए। और आपको अचरज होगा कि केवल किताबें पढ़ के सुनाते रहने से किसी का क्रोध कम नहीं होता, लोभ कम नहीं होता, स्वार्थ कम नहीं होता। हमारे यहाँ सतयुग के आज भी ऐसे ऐसे ऋषि हैं, वैज्ञानिक हैं जो हमारी इस पृथ्वी के लिए कार्य कर रहे हैं और वे इस तारामंडल में बैठे हुए, ख़ास तौर से जिस को हम कृति का नक्षत्र बोलते हैं, छः सात सितारे वहाँ हैं, गुच्छा है तारों का, और उसको शिवपुत्र भगवान कार्तिकेय का सिंहासन कहा जाता है। तो वहाँ पे अनेक धर्म सभाएं होती रहती हैं, विचार विमर्श होते रहते हैं और भी बहुत से स्थान हैं। हमारी पृथ्वी मंडल से थोड़ा सा ऊपर अंतरिक्ष में जाके उन देवसत्ताओं के स्थल हैं, स्थान हैं, और वहाँ पर अक्सर पूर्णिमा में और अमावस्या में धर्म सभाएं आयोजित की जाती हैं और ऋषिगण अपने विचार रखते हैं और उन लोगों के पास में ऐसे यंत्र हैं, सूर्य की तरफ को लगा देते हैं तो सूर्य की स्थिति बदल जाती है। हम मनुष्यों की तरफ को लगा देते हैं तो हमारे विचारों में शुभ परिवर्तन होने शुरू हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें मुझको दिखाई गई हैं। उन ऋषियों ने, उन देवगणों ने अपनी अनुकंपा और करुणा करके मुझे अपनी सभाओं में बुलाया है, अब भी बुलाते रहते हैं और मैं जाता रहता हूँ, तो वहाँ से ये ज्ञान, ये चीज़ें मुझको प्राप्त होती रहती हैं। देखिए, आपका दूसरा प्रश्न है महर्षि पतंजलि के बारे में। महर्षि पतंजलि पाणिनि ऋषि के शिष्य थे और पाणिनि ऋषि को जो ज्ञान दिया था वो महादेव शिव ने दिया था। मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो योग सूत्र हैं महर्षि पतंजलि के, वो वास्तव में शिव के योग सूत्र हैं, जिनकी व्याख्या पतंजलि ऋषि ने की है। और ये ज्ञान उनको अपने गुरु पाणिनि से और पाणिनि को शिव से प्राप्त हुआ था। पतंजलि ऋषि पतंजलि ऋषि जो हैं ईसा से लगभग 200 वर्ष पहले हैं और वैदिक ऋषियों के बहुत बाद के ये ऋषि हुए हैं, लेकिन इन्होंने योग मार्ग को अपनाया और जो भोपाल है मध्य प्रदेश में, उसके निकट एक गांव में इनका जन्म हुआ था। और शेषनाग के अवतार किस लिए इनको कहा गया?
शेषनाग से मतलब है, आप देखो भगवान शिव के गले में सांप पड़े हैं तो वो एक प्रतीक है। प्रतीक क्या है कि जो हमारी सांसों में चेतना है, प्राण शक्ति है, उसका संयम हम कैसे करें? प्राणायाम से मतलब है सांप की फुंकार का, इन प्राणों का नियमन करना, इनको सम करना, बराबर करना, या थोड़ी देर मस्तिष्क में रोक कर उस ज्योति का ध्यान करना। सांस जो आता है हमारे गले से, नाभि से आता है और मस्तिष्क तक इसको हम ले जाते हैं। तो ये योग की एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में हमारे जो महादेव शिव हुए हैं वो इसमें निष्णात थे, सिद्ध हस्त थे और इसीलिए उनके गले में सांप डाल के दिखाया जाता है कि ये गले में सांप है, सांप नहीं है, वो प्राणायाम करने वाले ऋषियों में से थे शिव। और इसीलिए फिर शेष का अवतार, शेषनाग का अवतार यानी प्राणों पर शोध करने वाले ऋषि पतंजलि को कहा गया है कि ये शेषनाग के अवतार हुए हैं। पतंजलि ऋषि ने भगवान शिव के ही सूत्रों को, उनके ही योग मार्ग को आगे बढ़ाया है और उसमें मुख्य यम नियम है, आप जानते हैं उनको। और बिना यम नियम के योग किसी को सिद्ध हो ही नहीं सकता। और आप देखिए, जो साधक यम नियम को सिद्ध नहीं करेगा, अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय, अपरिग्रह, इनको जो अपने जीवन में सिद्ध नहीं करेगा, वो योगासन कराता रहे, कुछ भी कराता रहे, योग की क्लासें लेता रहे, उससे कुछ उसको हासिल होने वाला है नहीं। तो साधना का मुख्य विषय है यम और नियम। जो इस साधना में निष्णात हो जाता है, जो अपने मन पर नियंत्रण कर पाता है, वो ही अपने शरीर पर नियंत्रण कर पाता है और उसी की आत्मा प्रकाशमान होती है। और महर्षि पतंजलि इस कड़ी में एक बहुत महत्वपूर्ण ऋषि हुए हैं। हमने कई जगह उनका वर्णन किया है, पुस्तक में नहीं किया लेकिन दूसरे स्थलों पे किया है। वो आपको जानकारी उसकी नहीं हुई होगी।
तो और महर्षि पतंजलि की समाधि रामेश्वरम में है, वहाँ भी हम लोग गए थे। महर्षि वाल्मीकि की समाधि नागपट्टनम जिले में दक्षिण भारत में है, इत्तुकुड़ी गांव में है, वहाँ भी हम लोगों को जाने का अवसर मिला। और देवताओं के जो वैद्य कहलाते हैं, वहाँ भी हम लोग गए, उनकी समाधि वैदीश्वरम में है। महर्षि पतंजलि भी योग आचार्य तो थे ही, एक महान चिकित्सक भी थे। उन्होंने चिकित्सा शास्त्र भी लिखा और उसके वो आगे बढ़ाने वालों में से रहे। ये सब ऋषि मुनि महान हमारे देश में हुए हैं और इनको शिव कहा जाता है, समाज का कल्याण करने वाले ऋषिगण। आपका तीसरा प्रश्न है संयम, एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा मिशन के बारे में। ये कोई संप्रदाय नहीं है। प्राचीन हमारे देवगणों ने, ऋषिगणों ने जो हमको निर्देश दिए हैं, आज्ञाएं दी हैं, वेद जो हमको आज्ञाएं देता है, उन्हीं का हम अनुसरण कर रहे हैं। उनमें एक आज्ञा है कि हम श्रेष्ठ पुरुष बने, आर्य बने, Davputr बने। ऋग्वेद में अनेक स्थलों पर Davputr, Davputr, Davputr ये आता है। देवो भूत्वा देवम यजेत, तुम देवता बनकर उस परम ब्रह्म की आराधना करो। शिवो भूत्वा Shivam यजेत, पहले तुम स्वयं शिव बनो। जो गुण शिव के अंदर हैं उनको तुम धारण करो और फिर वो जो परम शिव परमात्मा है, निराकार ब्रह्म है, उसकी तुम आराधना करो। विष्णु भूत्वा विष्णु यजेत, पहले तुम शुभ कर्म करने वाले विष्णु पुरुष बनो, अपनी बुराइयों को दूर करो और फिर वो जो सर्वव्यापी कण कण में समाया हुआ परमात्मा है, उस परमात्मा को भी वेद में विष्णु कहा है। और जो साधक है, जो अपने को शुद्ध कर रहा है, उसको भी विष्णु कहा गया है। तो ठीक वही उद्देश्य हमारा है। और हम ये मानते हैं कि ईश्वर एक है, उसको आप किसी भी भाषा में बोलिए, आप अल्लाह बोलते हैं तो वो परमात्मा अलग नहीं हो जाता, लेकिन लोगों की बुद्धि अलग हो जाती है, उनका चिंतन अलग हो जाता है। हम उसको गॉड बोलते हैं तो लोगों की बुद्धि अलग हो जाती है और वो सोचने लगते हैं ये ईसाई हैं और ये हैं वो हैं, ये एक अलग वो हो गया। नहीं, सूर्य एक है जैसे, और आप उसको किसी भी भाषा में बोलिए तो सूर्य बदल नहीं जाता, वो जैसा था वैसा ही बना रहता है। ऐसे ही ईश्वर है। और संसार में दो ही जातियां हैं, देव और असुर। देवता वो हैं जो गुणों को धारण करते हैं, अवगुणों को अपने में से निकालते चले जाते हैं। और असुर वो हैं जो अवगुणों को धारण करते हैं, बुराइयों को धारण करते हैं, मदिरा, मांस, व्यभिचार, दुराचार, दूसरों को कष्ट देना, ये असुर कहे जाते हैं। असुर यानी जिनकी बुद्धि में प्रकाश नहीं है, जिनको जीवन की समझ पैदा नहीं हुई है, ऐसे ये लोग हैं। हम सब उस परम ब्रह्म परमात्मा की संतानें हैं। और आपने पूछा आपके मिशन का उद्देश्य, उद्देश्य है हर एक आत्मा को प्रकाशित करना, हर एक व्यक्ति को ज्ञान के प्रकाश से प्रकाशित करना और उनको परमात्मा के प्रकाश के नीचे ले जाना। परमेश्वर तेरी रोशनी को मैं आंधियों में लिए फिर रहा हूँ, आत्माएं जो भटकी हुई हैं मैं उन्हें ढूंढता फिर रहा हूँ। बेशक हमारा ये हिंदू समाज खंडहर जैसी अवस्था में आ गया है, लेकिन हम निराश नहीं हैं। हमें निराश नहीं होना चाहिए। कुछ मूर्ति पूजा करने वाले लोग हैं। अब आप स्वयं ही सोचिए, एक पत्थर की मूर्ति के आगे आप सेब रखते हैं, केले रखते हैं, वस्त्र आभूषण रखते हैं, धन रखते हैं, तो इनका प्रयोग कौन करता है? क्या वो पत्थर की मूर्ति केले खाती है, सेब खाती है? नहीं। मैं आलोचना नहीं कर रहा हूं, मैं किसी का विरोध भी नहीं करता हूं, लेकिन समाज में एक संदेश जाता है दूर तक। परमात्मा की कोई प्रतिमा है ही नहीं, ये सब हमारे महापुरुष हुए हैं। शिव हैं, विष्णु हैं, प्रभु राम हैं, हनुमान हैं, कृष्ण महाराज हैं, देवी पार्वती हैं और और हैं। इनका हमें सम्मान करना चाहिए।
इनकी शान के खिलाफ एक भी शब्द हमें मुख से नहीं निकालना चाहिए। ये हमारे पूर्वज हैं, पितरगण हैं। ये स्वयं उस परम ब्रह्म परमात्मा के भक्त हैं, उसी का निरंतर ध्यान और स्मरण करते रहते हैं। आप देखो भगवान शिव के हाथ में माला है, क्या जप रहे हैं वो? उसी परम ब्रह्म को जप रहे हैं। प्रभु राम ने किसकी आराधना की? वेद मंत्रों के द्वारा उसी परम ब्रह्म की आराधना वो करते थे। आप हनुमान को देखो, हनुमान ऐसे ऋषि थे जो चारों वेदों के प्रकांड विद्वान थे और वो वेद मंत्रों का गायन करते रहते थे। और आज भी हनुमान जी मौजूद हैं, इस पृथ्वी मंडल पे हैं। मेरे कहने का मतलब ये है, जो हमारे प्राचीन देवताओं ऋषियों की विचारधारा थी उसी को हम आगे बढ़ा रहे हैं। हम कोई नया संप्रदाय खड़ा नहीं कर रहे हैं। अब आप देखिए, हमारे यहाँ 40 दिन के व्रत होते हैं, उपवास होते हैं, उनमें तीन प्रकार के हैं, निर्जल और जल पी के रखने वाले और तीसरे फल आदि के। जो निर्जल नहीं रख सकते वो जल पी लो, जो जल से भी जिनका काम नहीं चलता वो दूध पी लो, फल खा लो। तो ये मनु महाराज के चंद्रायण व्रतों जैसे हैं। वो एक महीने के हैं, ये सवा महीने के होते हैं। तो ये वो प्राचीन परंपरा ही है परम ब्रह्म की आराधना। आप देखिए, अथर्ववेद में एक मंत्र आता है, मैं आपको बताता हूँ। उसका भावार्थ ये है कि अपना कल्याण चाहने वाले साधक को अर्धरात्रि तक सोना चाहिए। अर्धरात्रि के बाद उठकर उसको ब्रह्म ध्यान में, ईश्वर आराधना में लग जाना चाहिए। ये मैं ही नहीं कह रहा, ये अथर्ववेद के ऋषि कह रहे हैं। तो हमारे यहाँ यही है, अर्धरात्रि बीतती है, एक बजता है, डेढ़ बजता है और हम लोग स्नान करते हैं, दो बजे उस परम ब्रह्म की आराधना करते हैं और फिर तीन बजे, चार बजे, पाँच बजे हर घंटे पर हमारे यहाँ आराधना होती है। आप कहेंगे हर घंटे पर आराधना करेंगे तो आराम कब करेंगे? आराम करते करते आलस में पड़े पड़े तो जन्म के जन्म बीत गए। आप इन समय पर पाँच पाँच मिनट की आराधना करें, फिर विश्राम करें, फिर आराधना करें, फिर विश्राम करें, तो वो एक ज्योति का जो चक्र है वो हमारे अंदर चलता रहेगा। हर घंटे पर हम उस प्रभु की आराधना करेंगे तो वो हमारे भीतर वो ज्ञान, वो ज्योति स्थित हो जाएगी, यानी निश्चल हो जाएगी और हमारा मन भी उसमें एकाग्र हो जाएगा।
अब हम कहते हैं आप शराब मत पिएं, मांस मत खाएं, जुआ लॉटरी ना खेलें, तो ये समाज के कल्याण के लिए ही है। कितने लोगों ने मदिरापान छोड़ भी दिया है, उन्होंने प्रेरणा प्राप्त की और वेद में मांस खाने वालों को, मदिरा पीने वालों को क्या कहा गया है? पिशाच। जब उनका खान पीन गंदा होगा, गलत होगा, तो वे चोरी करेंगे, हत्या करेंगे, दूसरों पर अत्याचार करेंगे। इन लोगों को यातुधान कहा गया है, यातुधान वेद में, कि राजा को चाहिए वो इनका प्रबंध करे, इनको नियंत्रित करे। अपराधी हैं तो अपराधियों को वो बंदी गृह में डाले और समाज को उनके अन्याय से बचाए, उस पीड़ा से बचाए। तो मैं आपको फिर से दोबारा कहता हूँ, हमारा उद्देश्य है उस परम ब्रह्म की आराधना करना, संसार में हर एक व्यक्ति का सम्मान करना, किसी का हृदय हमारी बात से दुखे नहीं, ये हमको ध्यान रखना चाहिए। मनुष्य के रूप में परमात्मा हमेशा ही हमारे सामने है। उन मनुष्यों का हमें सत्कार, सेवा करना ही हमारा परम धर्म है। राष्ट्र धर्म, हमारा राष्ट्र सर्वोच्चता में जाए, अपने राष्ट्र के लिए हम कार्य करें, हम मानवतावादी बने, इंसान इंसान में हम भेद ना करें। कोई ज्ञानी होता है, कोई कम ज्ञान वाला होता है, सबसे हमें प्यार करना चाहिए, सबका सम्मान करना चाहिए। ईश्वरवाद, राष्ट्रवाद, मानवतावाद, ये तीन चीज़ें हमारे यहाँ प्रमुख हैं और उनका हम आचरण भी करते हैं। सत्य का व्रत बीसों साल पहले हम लोगों ने, जो आश्रम में हम रहते हैं, हमने लिया हुआ था कि हम कभी भी असत्य नहीं बोलेंगे, हम निर्जल उपवास से रहेंगे, हम हर घंटे पर आराधना करेंगे और जब हम स्वयं इस तपो मार्ग में चलेंगे तब दूसरों को थोड़ी बहुत बात कह सकते हैं। अन्यथा यदि हम स्वयं उस आचरण में ना हो, हमारा आचरण शुद्ध ना हो, तो हम किसी दूसरे को कहने के अधिकारी भी नहीं बनते। इतना मैंने आपको बताया। इसके पश्चात और भी कुछ प्रश्न आपके मन में हो तो आप अवश्य हमसे पूछें, हमें प्रसन्नता होगी। एक तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा।